बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with sehar। आज की video class 7 के लिए है, chapter 13 है, geometrical construction and exercise 13b है। क्वेश्चन हम इसका 10 स्टार्ट करते हैं। अगर को-, किसी बच्चे को exercise 13a और exercise 13b के रिमेनिंग क्वेश्चन चाहिए ना, तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक ऐड कर दूंगी। एक प्ले लिस्ट मैंने फुल बनाई हुई है, आप उधर से देख सकते हैं जाकर, ठीक है। तो, अ, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। Construct an isosceles triangle with measurement A B is equal measurement A C, यानी कि ए बी और ए सी दोनों की कितनी है, 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा जी, आइसोसेलेस ट्रायंगल ऐसी ट्रायंगल होती है जिसमें टू साइड्स इक्वल होते हैं, तो उन्होंने खुद से ही ना ए बी और ए सी का जो है वो सेम, अ, मेजरमेंट दे दिया 4.5 centimetre. And measurement B C is equal 6 centimetre. Mark the mid point of D of B C, यानी कि बी सी के ऊपर ना आपने उसका मिड पॉइंट बना लेना है, ज्वाइन ए एंड डी, और फिर ए और डी को ज्वाइन कर देना है। Find the size of the A D B, यानी कि जो डी पे एंगल बनेगा उसका आपने साइज देखना है। तो सबसे पहले ना हम आइसोसेलेस ट्रायंगल बना लेते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा आसान है। अब आप पे डिपेंड कर रहा है कि आप बेस कौन सी बनाओ, तो मैं ज़्यादा सजेस्ट ये करूँगी कि आप बी सी को बेस बना लो, बिकॉज ये दोनों साइड जो है ना वो फिर सेम सेम इक्वल सामने सामने आ जाएंगी, ठीक हो गया। तो बी सी को जो है वो मैंने क्या किया, एक बेस क्रिएट करनी है, 6 सेंटीमीटर की करनी है ना, तो आप क्या करोगे, 0 पे रखोगे और 6 के ऊपर जो है वो, अ, दूसरी साइड पे इसको ड्रा कर लोगे। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, 0 पे रखा, एक 0 पे डॉट और एक जो है ना वो 6 के ऊपर डॉट। अब दोनों को ज्वाइन कर देंगे हम। अब हमें पता है कि ये क्या है, इसके नेम भी लिख लेते हैं, बी सी है, बी सी कितना है, 6 सेंटीमीटर। अच्छा जी, हमारे पास जो है वो बी सी हमने एक लाइन सेगमेंट ड्रा कर ली है 6 सेंटीमीटर की, और हमने अब देखना है कि बी और सी के ऊपर ना रेडियस ओपन करके आर्क लगानी है। ए बी है ना और ए सी है। अब आपको पता है कि ए तो कहीं नज़र ही नहीं आ रहा, लेकिन बी है हमारे पास, यस। तो बी को हम सेंटर रखते हुए कितनी आर्क खोलेंगे, 4.5 सेंटीमीटर की। तो एक जो है ना टिप 0 पे रखनी है और एक टिप जो है वो 4.5। अब ये 4 है और उसका हाफ जो है ना वो क्या होगा, 4.5 सेंटीमीटर का होगा। बी को सेंटर रखा, बी को सेंटर रखा और एक आर्क लगाई जो कि बी सी के ऊपर आ रही थी, ठीक है। सी है लेकिन ए नहीं है, तो हम सी को सेंटर रखते हुए कितने लगाएंगे, 4.5 सेंटीमीटर, जो कि हमने पहले से ही ओपन की हुई है। ये जो दो हमारे पास आर्क्स आई हैं वो आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं किसी एक पॉइंट पे। बी सी मौजूद है तो ए का जिक्र हुआ है, जो कि ए हमारे पास मौजूद नहीं था, तो उसको हमने हाईलाइट कर लिया। अब हम सिंपल क्या करेंगे, ज्वाइन कर लेंगे ए और बी को और ए और सी को, ताकि ना हमारे पास एक फाइन ट्रायंगल आ जाए।
ज्वाइन करने के बाद फिर नेक्स्ट पे उसने बोला हुआ था mark the mid point D of B C, यानी कि बी सी का ना आपने मिड पॉइंट निकाल लेना है डी। अब मिड पॉइंट जो है ना वो कैसे निकलेगा, आपने जो है वो क्या करना है, एक सी के ऊपर सेंटर रखना है और बी के ऊपर सेंटर रख के दो आर्क लगानी है जो कि नीचे होंगी बी सी के, ठीक है। सेंटर से हमने ना इसके हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा ओपन कर लिया है और एक आर्क लगाई इधर और सी को सेंटर रखा और एक आर्क लगाई जो कि पहली आर्क को कट करी थी किसी एक पॉइंट पे जो कि उन्होंने खुद से बताया हुआ है डी, ठीक है। तो हमने इसका नेम दे दिया डी। अब ये जो है ना ये बाइसेक्टर है किसका, बी सी का। इसको नेम देंगे हम डी क्योंकि उसने खुद से बोला था इसका मिड पॉइंट फाइंड करना है। अच्छा ये मिड पॉइंट नहीं है बेसिकली, बेसिकली जब हम इनको ज्वाइन करेंगे ना, mark the mid point, mid point D of B C. अच्छा मिड पॉइंट जो है ना वो बेसिकली डी ये है, क्योंकि जब हम इसको आप ई का नेम दे दो, ई का नेम दिया, अब इसका मिड पॉइंट हमने ज्वाइन करना है, ये इसका मिड पॉइंट है, ठीक हो गया। अब हम इनको ज्वाइन कर देते हैं डी के साथ और डी का नेम भी मैं देती हूँ और इसको एक्सटेंड भी कर रही हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास डी। अच्छा तो हमने क्या किया, इसको ज्वाइन कर लिया। अब सिंपल उसने बोला था कि join A and D, A और डी को हमने ज्वाइन भी कर लिया और एक्सटेंड भी कर लिया, ठीक हो गया। Find the size of A D B, यानी कि जो डी का साइज है ना वो हमने मेजर करना है कि वो कितना है। A D B, A D B से मुराद कि हमने ये वाली साइड का एंगल फाइंड करना है। तो आप क्या करोगे, ये कौन सी साइड है, राइट हैंड साइड है। तो राइट हैंड साइड पे जब हम रखते हैं तो हम ऊपर वाले हिस्से को देखते हैं। तो सिंपल, जैसे कि मैंने आपको हर video में बताया कि किस तरीके से आपने इसको रखना है, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आ रहा है ये पॉइंट आपका होना चाहिए इस डी के ऊपर, और ये जो लाइन है ना ये होनी चाहिए इस बी के ऊपर, ठीक है। तो इसको जब मैं यहाँ पे रख दूंगी और इसको जब मैं देखूंगी तो ये कौन सा बन रहा है, 90 का एंगल बन रहा है। तो अब इसलिए ये 90 का एंगल ही है, तो इसको 90 के साथ रिप्रेजेंट कर दो। अब इसकी हम जो है ना construction लिखते हैं। फर्स्ट स्टेप में हमने बी और सी को, अ, ड्रा किया था, draw measurement B C is equal 6 centimetre. Second step क्या किया था, सेकेंड स्टेप में हमने बी को सेंटर रखा था और सी को सेंटर रखा था। दोनों को अगर हम अलग-अलग स्टेप में करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ठीक है। बी और सी को सेंटर रखा था और दो आर्क्स लगाई थी, कितनी कितनी, 4.5 सेंटीमीटर की, जो कि आपस में कट कर रही हैं किसी एक पॉइंट पे सी पे। तो इसको ना हम अगर स्टेटमेंट में लिखें with B and C as centre, draw two arcs of radius 4.5 centimetres, दोनों का है ना तो मैंने सेंटीमीटर्स लिखा, ठीक है। Which cuts each other at A point. Simple मैंने एक दो लाइंस को ना, दो स्टेटमेंट को एक ही लाइन में मर्ज कर दिया कि with B and C as centres draw two arcs of radius 4.5 centimetres which cuts each other. अच्छा, विच कट्स नहीं आएगा क्योंकि ये दो हैं तो उसके अकॉर्डिंग ना विच कट आएगा, which cut each other at A point. Simple ये कर दिया। अब थर्ड में हमने क्या किया था, ज्वाइन कर दिया था ए और बी को और ए और सी को, join A to C and B. Next step में हमने बी और सी का जो है ना वो एक मिड पॉइंट फाइंड किया था। Mark the mid point D of B C. Fifth step में ज्वाइन किया था ए और डी को क्योंकि उसने लिखा भी हुआ है, join A to D and angle A D B is equal 90। तो सिंपल हमने स्टेटमेंट लिख दिया। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 है, construct the triangle A B C with measurement A B and measurement B C is equal 4 centimetre. दो हमारे पास जो साइड्स हैं ना वो इक्वल हैं, तो इसका मतलब ये कौन सी आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें दो साइड्स इक्वल हैं, और एंगल जो है ना हमने बी के ऊपर बनाना है 60 का एंगल, ठीक है ना। तो सबसे पहले ना आप एंगल को देखा करें कि किसके ऊपर एंगल है, फिर उसके अकॉर्डिंग इसको ना, अ, बेस को देखा करें। तो हमें अब दोनों में बी मौजूद है तो आप दोनों से मर्जी ले लें। ए बी 4 सेंटीमीटर, तो सबसे पहले हमने ना ए बी जो है वो 4 सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट एक ड्रा कर देनी है। तो सबसे पहले आपने 4 सेंटीमीटर की ए बी एक लाइन सेगमेंट ड्रा कर, एक टिप मैंने 0 पे यानी कि एक डॉट 0 पे लगाया और एक लगाया 4 के ऊपर, और इसके बाद इनको ज्वाइन कर दिया। इनको नेम दे देते हैं A B. A B 4 centimetre का मैंने लिख दिया। फिर हम ना बात करते हैं एंगल की। तो एंगल हमारे पास है 60। जब भी हमारे पास दो साइड्स हों और एक एंगल हो ना, तो आपने हमेशा एक बेस बनाने के बाद एक साइड की बेस बना के फिर एंगल को क्रिएट करना है, ठीक है। ये इसको ना आप, मैं आपको नेक्स्ट में बताऊंगी कि इसका क्या फ़ायदा है। जब आप एक एंगल क्रिएट कर लेते हो ना, तो आपके पास ना एक फाइन लाइन आ जाती है जिसको आप इजीली कट कर सकते हो कोई भी आर्क लगाकर जो भी गिवन है, ठीक है। लेकिन अगर आप एक साइड फिर से बना लेते हो ना, फिर आपको समझ नहीं आ रही होती कि 90 का एंगल कहाँ जाएगा। आर्क लगा दी, शायद कि 90 का एंगल उस आर्क को कट करे ना करे, फिर हमें फिर से वो उतना साइज लेके आर्क का फिर उसको बड़ा करना पड़ेगा। इस वजह से ना इनकन्वीनियंट हो जाता है। इस वजह से आपने सबसे पहले क्या करना है, एक एंगल क्रिएट करना है। तो एंगल किसके ऊपर हमने क्रिएट करना है, बी के ऊपर, क्योंकि ये जो सेंटर भी आपको नजर आ रही है ना, इसके ऊपर आपने 60 का एंगल क्रिएट करना है। तो 60 का एंगल ना एक तो जो है वो कंपास से बनता है, एक आप प्रोटेक्टर से बनता है। प्रोटेक्टर से तो बहुत ज़्यादा आसान है। तो सिंपल हम क्या करेंगे, बी के ऊपर जो ये मिड पॉइंट है ना, इसको मिड पॉइंट को रखना है और ये जो लाइन है ये इसके ऊपर आ जानी है ए बी के ऊपर। 60 का एंगल हम किस साइड पे देख रहे हैं, हम रख रहे हैं एंगल बना रहे हैं राइट हैंड साइड पे, तो ऊपर वाले हिस्से को देखेंगे। तो ऊपर वाले हिस्से से हमें नजर आ रहा है ये 60 का एंगल है। 60 के एंगल को हम जो है वो हाईलाइट कर लेंगे।
अब सिंपल इसको ज्वाइन कर लेते हैं और इसको एक्सटेंड करके एंड पे ला के ना इसका थोड़ा सा नेम भी दे देते हैं। लाइक आप ए बी और सी से हट के ना कोई आप नेम दे दो डी, ताकि जब हम इसको कंस्ट्रक्शन में लिखें और इसको कट करें तो हमारे पास ना एक लाइन या रे की फॉर्म में कुछ ना कुछ नेम हो। अच्छा, ये हमने काम कर लिया। अब नेक्स्ट बी सी की बात करते हैं। तो बी सी हमारे पास 4 सेंटीमीटर है, क्योंकि ए बी की भी वैल्यू 4 सेंटीमीटर थी, बी सी की भी वैल्यू 4 सेंटीमीटर थी। तो बी सी की से-, जो है ना वो हम ओपन कर लेते हैं 4 सेंटीमीटर। अब बी को सेंटर रखना है, ए बी के ऊपर तो हमने ये कर लिया हुआ है, अब बी को आपने सेंटर रखना है और एक आर्क लगानी है जो कि बी डी को कट करिए किसी एक पॉइंट के ऊपर। अच्छा, पहले यहाँ पे ना आप हाईलाइट भी कर लीजिए किसका एंगल है, 60 का एंगल है, ठीक है। और ये जो हमारे पास एक पॉइंट आया हाईलाइटेड, ये कौन सा ए बी और बाकी कौन सा बचा सी। अब इस सी को ज्वाइन कर देना है हमने ए के साथ, तो ये हमारे पास ना एक ट्रायंगल क्रिएट हो गई है। और अगर मैं इसको भी मेजर करके देखूं तो ये भी कितना है 4 सेंटीमीटर, ये भी 4 सेंटीमीटर, और ये खुद ब खुद जो है ना वो 4 सेंटीमीटर का हो गया, क्योंकि यहाँ पे ना आइसोसेलेस ट्रायंगल होती है ना, तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गई, बिकॉज इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एंगल जो है ना वो 60 60 का होता है। अगर आप इसको भी चेक करो, इसको भी चेक करो, तो ये भी क्या है 60 का एंगल। अब कंस्ट्रक्शन हम कर लेते हैं। फर्स्ट स्टेप में क्या किया था, ए बी 4 सेंटीमीटर की ड्रा कर ली थी। Draw A B measurement A B line segment is equal 4 centimetre. आप इसको अगर सिंपल स्टेटमेंट में लिखना चाहो तो आप सिंपल लिखोगे draw a line segment A B is equal 4 centimetre, ठीक है। सेकंड स्टेप में क्या किया था, हमने बी के ऊपर एक एंगल ड्रा कर लिया था with B as centre, construct 60 angle. अच्छा, आप ना इसको, अ, ज़्यादा, अ, इजी वे में भी लिख सकते हो। सिंपल आप लिखोगे draw measurement angle A B C is equal 60, ठीक है। ये भी जो है ना बिल्कुल एग्जैक्ट वे है, आप इसको भी इस तरीके से लिख सकते हैं। थर्ड स्टेप में क्या किया था, बी को सेंटर रखा था और एक आर्क लगाई थी। अच्छा, यहाँ पे मैं आप लोगों की गलती बता दूं कि कुछ बच्चे गलती करेंगे, वो क्या, अब बी सी को हमने देखा, ए बी को देखा, लाइन लगा ली, ठीक है। उसके बाद बी के ऊपर हमने देखा तो एक 60 का एंगल भी क्रिएट कर लिया। अब बी सी की बात आ रही है तो 4 सेंटीमीटर है, कुछ बच्चे क्या करेंगे, यहाँ पे ए के ऊपर सेंटर रखते हुए यहाँ पे 4 सेंटीमीटर की आर्क लगा देंगे। हालांकि ए की तो यहाँ पे बात ही नहीं हुई, ए की बात जो वो पहले हो चुकी है, अब बी सी की बात हो रही है तो सी हमारे पास मौजूद ही नहीं है, तो बी को सेंटर आप रखोगे। इस चीज़ को आपने बिल्कुल ध्यान से करना है। अच्छा, थर्ड स्टेप में बी को सेंटर रखा था और एक आर्क लगाई थी 4 सेंटीमीटर की, जो कि बी डी को कट कर दिया किसी एक पॉइंट सी पे, ठीक है। तो आप सिंपल लिखोगे with B as centre Draw an arc of 4 centimeter which cut या इंटरसेक्ट भी आप लिख सकते हैं, which cuts BD, और BD जो है ना वो एक रे की फॉर्म में है, D के साथ एरो है तो आपने D के साथ इधर भी एरो लगा देना, BD at C point. Fourth में हमने किया था ज्वाइन A और C को, तो simple join C to A। कुछ बच्चे यहाँ पे अंधाधुंध जो है ना वो पता क्या लिख देते हैं, join C to A and B, जो कि गलत हो जाता है। C तो पहले से ही हमने ज्वाइनिंग वाली लाइन से ही निकाला है, तो बस C ने ज्वाइन होना है A के साथ, तो इसलिए ज़रा आंखें खोल के ध्यान से अपनी इसको लिखना है। फाइव स्टेप कुछ भी नहीं है, सिंपल आप इसको लिख दोगे। Triangle A B C is required triangle, और अगर चाहो तो इसका नेम भी लिख सकते हो इक्विलेटरल ट्रायंगल।